तो चलो दोस्तों, आज bodybuilding पॉडकास्ट की कहानी आप लोगों को हिंदी में सुनाता हूँ। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इयन वेलियर से, बिकॉज उन्होंने कहा है कि वो सबसे ईजीएस्ट प्रेप करे। साथ ही साथ डेक्स्टर जैक्सन ने jay cutler के ऊपर एक स्टेटमेंट किया है और क्रिस एसिटो ने तो jay cutler के ऊपर ऐसी बातें कही है कि कभी jay cutler भी खुद के बारे में इतने ओपनली नहीं बताते। साथ ही साथ chris bumstead ने ARNOLD को हराने के ऊपर क्या कहा है वो भी सुनते हैं। तो चलो आज मैं कह ही देता हूँ कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, comment करो आपका फेवरेट पोर्शन, बिकॉज मैं कभी कहता नहीं, इसलिए आप सब्सक्राइब करते ही नहीं। तो चलिए डायरेक्टली हम कंटेंट के ऊपर बात करते हैं। गाइज, इयन वेलियर ने रिसेंट पॉडकास्ट में शेयर किया है कि जो उनकी करंट प्रेप चल रही है टोरंटो प्रो की, वो एक हार्ड प्रेप नहीं है, बिकॉज वो फिर से मैट जेंसन के साथ जुड़ चुके हैं और मैट जेंसन और उनका प्लान ही नहीं था कि वो 300 एल बी एस चेस करे। तो उन्होंने जस्ट ओलंपिया के बाद 16 टू 20 वीक्स में 20 टू 25 पाउंड्स ही ऐड करा है और वो कहते कि अगले 4 हफ्तों में मैं फिर से 265 पाउंड्स तक आ जाऊंगा। बट इयन वेलियर कहते हैं कि मैंने वो 25 पाउंड्स क्वालिटी ऐड करी है, लीन गेनिंग करी है, तो अगले 4 हफ्तों में मैं डेफिनेटली 20 पाउंड्स इजीली ड्रॉप कर सकता हूँ और 265 पाउंड्स पे मैं कंप्लीट कर सकता हूँ। तो इयन वेलियर का ये मानना है कि अभी टोरंटो प्रो के लिए 4 हफ्ते बचे और 4 हफ्तों में मैं 280 पाउंड से 265 पाउंड्स तक ईजिली आ जाऊँगा। तो ये अपडेट था इयन वेलियर से। तो देखते हैं कि टोरंटो प्रो में वो क्या करते हैं, बिकॉज मेरे हिसाब से हंटर लबराडा भी कम्पीट करने जा रहे हैं। So all the best to Iain Valliere. और आपका क्या ओपिनियन है इयन के बारे में, definitely let me know in the comment section. Guys, next update आता है डेक्स्टर जैक्सन की तरफ से। तो डेक्स्टर जैक्सन कहते हैं कि मुझे jay cutler ने एक बहुत अच्छी बात कही थी और जिससे कि मैंने बहुत कुछ सीखा। jay cutler कहते हैं कि one of the hardest thing is staying in shape after retirement. तो डेक्स्टर जैक्सन बिल्कुल अग्री करते हैं। वो कहते हैं कि जब मैं रिटायर हो चुका था, मैंने बहुत मंथ्स का ऑफ लिया था, मैं जिम में नहीं जाता था, पूरा दिन मैं काउच पे बैठता था, हार्डली 2-3 मील्स में करता था। बट एक दिन मैंने ऐसे ही कपड़े उतार कर आईने में देखा, देन मैं खुद को देख के डिमोटिवेट हो गया। बट बाद में वही रीज़न बना मेरी मोटिवेशन का, तो मैं फिर से जिम बैक में कम बैक किया और मैंने खुद का ट्रांसफॉर्मेशन किया। बट लोगों को लगता है कि डेक्स्टर जैक्सन फिर से कम बैक कर रहा है, वो मास्टर ओलंपिया में खेल रहा है, बट वो खुद ये फाइनली अनाउंस करते हैं कि वो कभी भी कमबैक नहीं करने वाले, he is done with competitions. वो कहते हैं कि I am just living another 50, जो कि jay cutler का डायलॉग है, I am just living another 50। तो डेक्स्टर जैक्सन कहते हैं कि मैंने आप लोगों को सिखा दिया कि एक लॉन्ग बॉडी बिल्डर करियर कैसे हो सकता है, और अब मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ कि एक लॉन्ग लाइफ आप कैसे जी सकते हो, वो भी हेल्दी स्टाइल में। और बाद में डेक्स्टर जैक्सन कहते हैं कि मैं अभी दिन के 4-5 मील कंज्यूम कर रहा हूँ और मेरी बॉडी अच्छी रिस्पॉन्ड कर रही है। मतलब इस एज में भी अगर उनकी बॉडी डाइट पे अच्छा रिस्पॉन्ड कर रही है, देन मुझे काफ़ी अच्छी बात लगती है, काफ़ी अच्छे जेनेटिक्स होंगे उनके। और हमेशा से मैं डेक्स्टर जैक्सन को एक आइडॉल मानता हूँ, एक मोटिवेशन सोर्स मानता हूँ। तो आप लोगों का क्या थॉट है डेक्स्टर जैक्सन के ऊपर, definitely let me know in the comment section.
So guys, TRANSFORMIUM NUTRITION का प्राइड वे फाइनली हो चुका है लॉन्च और ये आएगा आपको तैतीस सौ रुपए में। Yes guys, 1.9 KG protein just for 3300 rupees only. और इसके पर स्कूप में 24 ग्राम प्रोटीन है और साथ ही साथ 18 ग्राम आइसोलेट प्रोटीन ही मिलेगा, जो कि फैट लॉस एंड एक प्योर फॉर्म ऑफ प्रोटीन होता है और आपके मसल गेन के लिए काफी हेल्पफुल रहता है। साथ ही साथ 2 ग्राम आपको क्रिएटिन मिलेगा और 4 ग्राम आपको कंसंट्रेट वे प्रोटीन मिलेगा। तो वे प्रोटीन का इतना ज्यादा काउंट, वो भी सबसे कम रेट में, तो सारे बॉडी बिल्डर्स के लिए सबसे सस्ता ऑप्शन है, सबसे सस्ता प्रोडक्ट है। And I think it's the best in India, because जो लोग सीरियस ट्रांसफॉर्मेशन करना चाहते हैं, जो नेचुरल बॉडी बिल्डिंग करना चाहते हैं, उनके लिए भी ये काफी हेल्पफुल रहेगा। तो अगर आपको बाय करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप मेरा COUPON CODE यूज करके डिस्काउंट पा सकते हो। So guys hurry up, come on, let's go. अगले अपडेट में क्रिस असिटो दोस्तों jay cutler के ऊपर अपना ओपिनियन शेयर करते हैं, जो कि jay cutler को खुद को बताना चाहिए था, बट क्रिस असिटो ने बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ ये बातें करी है। वो कहते हैं कि jay cutler के दिमाग में जरा भी नहीं है कि उनको मास्टर ओलंपिया खेलना है या फिर कौन सा और बॉडी बिल्डिंग शो खेलना है। ही जस्ट फिट बिकॉज उनका डिसिप्लिन है, उनका प्यार है स्पोर्ट के प्रति और वो हमेशा हेल्थ को प्रायोरिटी देते हैं। तो उनको लगता है कि there is a life after body building और वो भी एक हेल्दी होनी चाहिए, इसलिए वो हमेशा डाइट पे रहते हैं और अपनी फिजिक को मेंटेन करते हैं और फिजिकली वो फिट रहते हैं। बट उनका ये मानना है कि बहुत सारे ऐसे बॉडी बिल्डर आ सकते हैं मास्टर ओलंपिया में जिनका सपना हो ओलंपिया जीतना, बट उनके प्राइम टाइम में उन्होंने कभी जीता ना हो। तो ऐसे क्रिस असिटो का मानना है। So guys, according to me Jay Cutler is living legend. उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें प्रूव करी है, तो मुझे नहीं लगता कि वो मास्टर ओलंपिया में कम्पीट करेंगे। बट जिस तरीके से वो खुद को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, खुद के फिजिक को एक श्रेडेड बना रहे हैं, आप लोगों का क्या व्यू है definitely let me know in the comment section. तो लास्ट अपडेट आता है सबके फेवरेट chris bumstead के बारे में। तो एक पॉडकास्ट में क्रिस को पूछा जाता है कि आपने ARNOLD को बीट किया होता उनके प्राइम फिजिक पे या फिर नहीं। तो क्रिस कहते हैं कि अगर मैं उनके टाइम पे कम्पीट करता देन सारे लोग शॉक हो जाते कि ये बंदा इतना लीन कैसा है, इतना श्रेडेड कैसा है, बिकॉज मैं काफ़ी लीन और श्रेडेड आता हूँ और ARNOLD के टाइम पे बॉडी बिल्डर्स इतने लीन नहीं हुआ करते थे। तो डेफिनेटली हम बता नहीं सकते बिकॉज ARNOLD का स्टेज वेट भी 240 पाउंड्स था और मेरा वेट भी 240 पाउंड्स था। बट डेफिनेटली अगर ARNOLD 2022 का ओलंपिया खेलने आते, मतलब अगर ARNOLD इस टाइम पे कम्पीट करते थे देन मैं उनको डेफिनेटली हराया होता 2022 के ओलंपिया में, बिकॉज ARNOLD का शेप इतना अच्छा नहीं है। ऐसे chris bumstead कहते हैं कि ARNOLD कभी शेप में नहीं रहते थे, उनका शेप अलग था। तो ये chris bumstead का थॉट था। एंड बट दोस्तों ये मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ बिकॉज दोनों बॉडी बिल्डर अलग अलग एरा के लीजेंड्स है। ARNOLD ने एक एरा सेट करा था और chris bumstead ने एक फिजिक का एरा सेट करा है। तो आप लोगों को क्या लगता है अगर ये दोनों एक स्टेज पे साथ ही कम्पीट करते हैं देन कौन किसको बीट करता? chris bumstead बीट करते ARNOLD को या फिर ARNOLD बीट करते chris bumstead को? उसके बाद chris bumstead को पूछा गया कि क्लासिक फिजिक में प्राइस मनी बहुत कम रहता है, तो आपका क्या थॉट है? तो chris bumstead कहते हैं कि डेफिनेटली मैं नहीं कहूँगा कि मैं इतना डिजर्व करता हूँ, मैं उतना डिजर्व करता हूँ, बिकॉज हमेशा मेरी फोकस रहती है परफॉर्म करने में, और जितना मैं इस कैटेगरी में कम्पीट करूँगा, जितना मैं इस कैटेगरी को पॉपुलर करूँगा, वही मेरी जीत होगी।
और इससे मैं काफ़ी इंप्रेस हो चुका हूँ दोस्तों, बिकॉज मुझे लगता है कि chris bumstead ने चार क्लासिक फिजिक के टाइटल जीते, वो भी लगातार, और अभी उनको कुछ ज़्यादा प्रूव करने की डेफिनेटली ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी वो अपने फिफ्थ टाइटल के लिए आ रहे हैं अपने फैंस के लिए, और इस bodybuilding कैटेगरी को वो पॉपुलर करना चाहते हैं। तो यही उनकी सोच है, यही उनका अप्रोच है। So guys, hats off to Chris Bumstead and all these body builders. तो आप लोगों को क्या थॉट है definitely let me know in the comment section. Thank you so much for watching it, see you soon, love you all. और नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए वो भी मुझे सजेस्ट करना, and don't forget to subscribe.